स्काईलर, मैं मैंट्स में बहुत बुरी हूँ, मुझे टेस से नफरत है वो मॉम है, अब हमें कोई नहीं बचा सकता छुप जाओ, बिल्कुल बिंकी, काश इस कमरे में कोई सीक्रिट जगह होती इसके बारे में क्या ख्याल है, मॉम आने वाली है मुझे डर लग रहा है, बैट के हीज़े छुप जाओ लड़कियों, अजीव है, वो कहां गई, अभी तक तो उन्हें स्कूल से वापस आ जाना चाहिए था पिंकी, स्काईलर, तुम कहां हो, उपस, टेस्ट नहीं, लड़कियां जरूर बाहर होंगी हाँ, हम बच गए, स्काईलर मेरे पास एक प्लान है, हम बैट के नीचे एक सीक्रिट कमरा बनाएंगे जरा सोचो, मॉम हमें कभी नहीं ढून पाएगी हमें एक मिलियन एफ्स भी मिले, तो कोई दिक्कत नहीं, ये बड़ी आइडिया है एक सीक्रिट रूम बनाना, चुनौती मन्जूर है, हमारे पास एक ड्रिल और स्क्रिउज है स्काईलर, ये सब बन करो, हम माहिर बिल्डर्स है आउच, ये क्या है? हाँ, हमें इसकी जरूरत पड़े ही मैं तयार हूँ बहन पिंकी, अराम से काम करो, देखो, क्या खजाना है जल्दी ही इन बीम से कुछ कमाल का तयार हो जाएगा लेकिन पिंकी, हार काम बड़ो की तरह करती है आपको एक ले आउट बनाना होगा इस तरह और उपर एक बेड होगा सपना सच होना जाएगे स्काईलर, क्या तुम्हें ये पसंद आया? ये ठीक लग रहा है भेन, लगभग असली जैसा ही है मेरा ले आउट कैसा है? इसके बारे में भूल जाओ, काम करती रहो और अब पेंटिंग शुरू करने का वक्त आ गया है आपरा कर डापरा और ये हो गया, मुझे तुम्हारी वाइप्स बहुत पसंद है रोलर के साथ काम करें और पुराना बैट बिलकुल नया दिखेगा पिंकी, ये मज़दार है मुझे पता है, है ना? लेकिन मुझे एक जरूरी काम करना है तुम कहां जा रही हो? हमें अभी भी बहुत काम करना है हे, ध्यान से, स्काइलर, शांत हो जाओ हमें इस कंबल की जरूरत है बस, बढ़िया काम पिंकी कोई पुराने जमाने का वॉल पेपर नहीं नर्म दिवारे ट्रेंड में है ये कितनी फलफी बनी है पिंकी, क्या तुम्हें जादू देखना है? ये देखो वाव, बिल्डिंग माजिक काम करता है अब घर कितना हराम दायक लग रहा है ओ, एक मिर्ट रुको अँ, लड़कियों ने फिर से चीज़े फिला दी हाँ, ये सही वक्त है माफ करना मामी, अब सफाई नहीं होगी रुको, माब कहां गया? आज का दिन कितना अजीब है स्काईलर, मैं आँ गई क्या तमने मुझे मिस किया? रुको, हमें माब क्यों चाहिए इस लिए, चलो एक चमकदार रग बनाते है रेंबो पजल को एक साथ रखो और इने सिलो स्काईलर, तम क्या कर रही हो? मामी लॉंग लेक्स को एक नई टोपी चाहिए स्काईलर, चलो भी ये खेलने का वक्त नहीं है हाला कि, खेल, ठीक है आखे बढ़ो और रख तो यार है ये ज़्यादा अराम दायक है आर अब क्या करना है? सीक्रेट कमरे में लाइट काफी नहीं है तो चलो दिवारों पर एक LED स्ट्रिप लगाते है सुन्दर स्काईलर, हमने कर दिखाया ओ, मुझे गूख लग रही है परिशान मत हो पेंकी लंच आ गया बॉन अपिटीट स्वादिश, बहुत स्वादिश है खाली डिपे अभी भी काम आएंगे बस इसे चिपकाए इनसे उचे टार्स बनाए स्काईलर, वक्त बरबाद करना बंद करो वो डिबबा मुझे दो काटबोर्ड को काउंटर टॉप में बदलना असान है हमें पिज़ा की जरूरत नहीं है बुरा नहीं है लेकिन बहन नराज हो गई है स्काईलर, टेबल को देखो तुम इस पर कलर कर सकती हो खेर, अगर तुम कहती हो तो पिंकी स्काईलर, तुम एक कलाकार हो लेकिन हमें आप ब्रश की जरूरत नहीं है उप्स, सीधर निशाने पर चलो स्वीट्स को एक सीक्रेट टेबल में छिपाते है ये जगा चीज़े चुपाने के लिए बिल्कुल सही है माम की सफाई का काम जोरो पर है लेकिन इस कमरे में एक जासूस है ये चीज़े बेट के नीचे जाएंगी क्या चल रहा है? हे, सारे कपड़े कहां गए? पिंकी, उठो सकाईलर, हमें एतनी सारी चीज़ों की क्या ज़रूरत है? शान्थ हो जाओ बहें हम एक नर्म स्टूल बनाएंगे थोड़ा ओयल क्लोथ काटे और उसमें कपड़े डाले इसे अच्छे से कस ले और स्टूल तयार है मैंने तुम्हें कहा था सकाईलर हम ये कर सकते है कुछ स्नाक्स? पिंकी, मैं तो हमेशा तयार हैती हूँ बैट के नीचे का कमरा आप पूरी तरह से अराम दायक है सकाईलर, देखो क्या? ये लो बेहन ये कोई मजाक नहीं है पिंकी तमें इसका पच्चतावा जरूर होगा अब हमें सफाई करनी होगी लेकिन पिंकी चीजे ठीक करना जानती है अच्छी बात है कि पिकनिक के बाद हमने इन प्लेट्स को संभाल कर रखा है फूल बनाओ और इसे काट लो जितने ज़्यादा उतना भेटर अब पतिया चिपकाए और फूलो का गाडन तयार है ओ पिंकी उसके प्रांक्स बहुत परिशान करने वाले होते हैं गुस्सा मत हो स्काईलर चलो इन फूलो को दिवार पर लड़काते हैं अब कोई दाग नहीं होगा सूपर स्टाइलिश और कोई बरबादी भी नहीं पिंकी मैं इस दिवार को सजाऊंगी प्लास्टिक बॉटल्स बॉटलने को काट दे और जरूरत के मताबिक चीजें तयार कर ले अब शुरू करते हैं काटो और फिर से काटो स्काईलर क्या मैं तुम्हारी मदद कर सकती हूँ नहीं बैंकी मैं इसे खुद संभाल सकती हूँ हाँ लगबग हो गया हिस्सा को एक चेन में जोड़ना जरूरी है अच्छी शुरूरात है अब इसे बॉटलनेक से लटकाने का वक्त आ गया है अंदर लाइट बाल्ब्स की लड़ी डाले छोटी छोटी लाम्स कमरे में एक खास जगा पर होने चाहिए स्काइलर जराई से देखो ये कितना संदर है बेहन क्या हम थड़ा आराम कर सकते हैं क्या तुम ठीक हो पिंकी मैं ऐसे तंग आ चुकी हूँ स्काइलर हमें एक और दिवार की जरूरत है ठीक है पिंकी के पास एक और बड़ी आईडिया है रुगो क्या हमें ये करना चाहिए बिल्कुल स्काइलर हमें ये करना ही होगा मुझे यहां से बाहर निकालो हे असल में मैं यहां हूँ तुम सच मैं यहां हूँ तीसरी दिवार को कपड़े से सजाओ बड़िया मैं अंदर वाली दिवार पर काम कर सकती हूँ चमकदार पोस्टर्स और स्टेगर्स इससे प्यार और क्या हो सकता है पिंकी मैंने कर दिया अब क्या मेरे पस इस दिवार के लिए कुछ प्लांस थे अभी तो मराम करो और मैं काम करूंगी Creativity ही सब कुछ है लेकिन पहले चलो इन Pencils को छोटा करे ये कुछ जादा हो रहा हो है पिंकी लेकिन सोच की उडान को अब रोका नहीं जा सकता ग्लास पर Pencils चिपकाए और अब ये एक अनोका Organizer है अब एक Masterpiece बनाने का वक्त है चलो Red Color से शुरू करते हैं अहो नहीं इसल के बारे में क्या खयाल है घबराने की जरूरत नहीं चलो पुराने हैंगर से एक इसल बनाते हैं उन्हें बड़े हुक्स में मोडे और इसे दिवार पर लटका दे ये कितना काम का है चुप रहो आर्टिस्ट काम कर रही है ये एक महान मास्टर की आर्ट है लेकिन ये तो कुछ जादा हो गया मैं ऐसा नहीं करना शादी थी मैंने तुम्हें रोक अथा पिंकी ये अच्छा है कि तुम्हारी बेहन स्मार्ट है अब्स्राक्ट आर्ट शायद इससे खुद करके देखो मुझे खुशी होगी स्काईलर ट्रियेटिविटी बहुत मसदार होती है खास कर जब आप एक टीम बनके काम करते है एक बड़ी हाउस वामिंग पार्टी देने का वक्त आ गया है पार्टी सीक्रेट रूम से शुरू होती है पूरी रात पार्टी करो लेकिन मॉम उन्हें ऐसे ही नहीं छोड़ने वाली ये शुर कैसा है? क्या लड़किया स्कूल से वापिस आ गई? स्काईलर सुनो वो मॉम है पैंकी मुझे क्या करना चाहिए? दरवाजा बंद करो बहन अब बैट के नीचे वाला कमरा सच में एक सीक्रिट है लड़कियों क्या तम यहां हो? पैंकी मुझे डर लग रहा है स्काईलर देखो बस चुप रहना बस मॉम ना देख ले बहन हमें स्पाई ग्लासेश चाहिए और फिर पूरी दुनिया हमारे हाथ में होगी जरूर पिंकी चलो यहां एक स्पाई ग्लास लगाते है वहां क्या है? ओ नहीं निगरानी के लिए पाईप ठीक नहीं है पिंकी तुम इसे भूल गई स्काईलर तुमने हमें बचा लिया खेर खेर चलो देखते हैं रास्ता साफ है पिंकी मैं भी देखना चाहती हूँ स्काईलर मुझे परिशान मत करो लाजची मत बनो बहन यहां कुछ गड़बर है शायद लड़किया यहां है ओ तो तुम यहां हो क्या तुमने अपना होमबक कर लिया प्रिंसिपल ने मुझे पहले ही बता दिया था कि तुम्हारे ग्रेट्स बुरे है अपना होमबक करो अभी क्या अभी लड़किया पूरे दिन क्या कर रही थी हाला कि यहां अच्छा लग रहा है वाव, यहाँ स्नाक्स भी है टुम टुम पर नया क्या है? मॉम पांच मिर्ट तब ब्रेक ले रही है चलो वरक आउट शुरू करते हैं चलो फिर जदी से ऐसे ही करते रहो लड़कियों एक और बार कितनी बार? मैं इससे परिशान हो चुकी हूँ सही कहा मैंने बहुत सहे लिया मेरे पांस एक आइडिया है मेरे साथ आओ लेकिन कोच ने सब देख लिया हेई, तुम कहां जा रही हो? रुख जाओ हम पहुंच गए लिली बस चुप रहेना चलो च्छे पेर मैं ब्लांकेट के नीचे चिप जाती हूँ ठीक है और मैं कर्टिन के पीछे खेर, क्या मैं दिख रहे हूँ ये प्लान अच्छा नहीं है लिली खोच हमें देख लेगा हमें कहीं और चिपना होगा बेट के नीचे ठीक है देखो, कोच आ गए ये बस काम कर जाए वो यहाँ भी नहीं है वो कहा है ये ही, वो जा रहे है बेट के नीचे बहुत अच्छा लग रहा है क्यों नहीं यहाँ रहा जाए मेरे पास एक आइडिया है जी हमें एक सीक्रेट कमरा बनाते है तो चलो फिर काम पर लगते है चलो इसे साफ करते है चलो भी लिली, बस थोड़ा और बिल्डिंग का सामान सबसे ज़रूरी है एक, दो, तीन, चार सब तैयार है नापो और काटो अब हम फ्रेम को लगा सकते है मेरी मदद करो जेन मैं यही हूं लिली बेट के नीचे कमरा बहुत मस्बूत होना चाहिए तो फाउंडेशन को मस्बूत करे और अब सबसे ज़रूरी पाट फ्रेम को जगा पर रखना यह सबसे मुश्किल है लेकिन ऐसा कुछ नहीं है जो चेयर लीडर ना कर सके बड़िया लग रहा है फिरफ एक छोटी सी चीज रह गए हमें बस बेट इसके ऊपर रखना है तयार हूँ जेन हाँ मैं तयार हूँ तो बेट जगा पर है आगे क्या करना है सजावट के बारे में सोचना है चलो सीक्रेट कमरे को पेंट करना शुरू करते है पिंक कलर सही रहेगा रोलर्स, पेंट और अच्छा मूड ही कामयाबी की और ले जाता है हमने कर दिया जेन चलो बेट को भी पेंट करते है लेले, रुको मेरे पास बहतर आइडिया है ये बहुत अच्छा डिजाइन होने वाला है अच्छा इडिया है ये रही स्वीट फ्रोस्टिंग पाफेक्ट, चलो इसे बेट के साथ लगाएं लेकिन सिरफ इतना ही नहीं मेरी तरह करो जेन चलो पिंक फ्रोस्टिंग पर ब्लू बॉर्डर बनाते है क्या तुम्हें पसंद आया लिली हम स्प्रिंगल्स भूल गए मैं उसे अभी बना देती हूँ बहुत अच्छे जेन देखो ये कितना कूल है तिरफ सीडियों की कमी थी ये आसान है लिली इसे खुद लगाएगी और ये हो गया चलो अब एक बार हम इसे चिप कर लेते हैं ये काम याब रहा सीडिया काम कर गई यहाँ पिलो नहीं है लिली ये लो इसे पकरो परफेट सेकंड फ्लोर तेयार है अब ये मुलायम और आराम डायक है लेकिन यहाँ पर अभी बहुत सारा काम बाकी है लिली हमें यहाँ काउच चाहिए कोई बात नहीं जेन और काउच को हम यहाँ रखेंगे ये बहुत काम का है बस थोड़ा हाड है चलो इसे मुलायम बनाते हैं जेन अब ये बहतर है फोम यहाँ है चलो वो बच्छा सा कवर बनाते है अच्छी बात है ब्लांकेट पांस में ही पड़ा था ये रॉयल थ्रोन है क्यों न हम ग्राउन को प्लांट से सजाए जेन जैसा तुम कहो लिली क्या इतने काफी है हाँ बल्खुल काफी है अब कमरा और अच्छा लग रहा है हमें और लाइट चाहिए जेन सही कहा लिली चलो काउच को लाइट से सजाते है एक असले लिविंग रूम गेस्ट को ये पसंद आएगा और फ्लोर पर एक रग होगा लेकिन हम बहुत क्रियेटिव है हमारा कमरा बोरिंग नहीं हो सकता ये आइस्क्रीम रग होगा आराम से कोन काटे और आइस्क्रीम का एक स्कूप काटे अब हमें सारे पार्ट्स एक साथ लगाने है और इससे सजाना है ये लगभग लेगो सेट जैसा लग रहा है लेकिन उससे ज्यादा दिल्चस और आप ग्लू के बिना ये नहीं कर सकते और रग सैयार है चियर लीडर के कमरे में मिरर होना चाहाए और वो उससे उस दिवार पेटांगेगी लेकिन हम इसे सजाएं कैसे जाहिर है स्वीट स्टाइल से ये डोनट मिरर होगा लेली और हम कुछ मॉडलिंग क्ले इस्तेमाल कर सकते है ये बहुत मज़ेदार है काम पर लग जाओ और डोनट लगबग तैयार है चलो इस पर थोड़ी क्ले गलेज डाल देते है लेली इसे लगाएगी रुको स्प्रिंकल्स कैसे रहेंगे उसे ड्राइ एर क्ले से बनाओ ये अच्छा है खुपसूरती सबसे ज़रूरी है हमारा सारा सामान रैक पर रखेंगे चलो लखडी के बॉक्स से रैक बनाती है हमें कुछ स्क्रू ड्राइवर और कुछ लखडी के पीसिस भी चाहिए चलो लेक्स अटैच करें और ये हो गया हम इस थोड़ी रैक को मिरर के नीचे रखेंगे पूफेक्ट सुजावट जतने फ्लार्स उतना अच्छा और कुछ पसंदिदा चीजे भी लगाएं ये हो गया ये बड़िया लग रहा है लेकिन सीलिंग अच्छे नहीं लग रहे लिली क्या तुम वही सोच रही हो जो मैं सोच रही हूँ चलो ये ट्राइ करते है ट्यूल किसी भी कमरे को सजा सकता है इसे सीलिंग के साथ जोड़े और वेव्स बनाएं इसे जोडने के लिए फरनीचर स्टेपलर का इस्तिमाल करें ये एक बच्चा भी कर सकता है हो गया जेन लेकिन चलो अपने घर को और क्यूट बनाते है यहाँ पर सुन्दर परदे होंगे इस बार हम येलो ट्यूल का इस्तिमाल करेंगे ये बहुत प्यारा है सुन्दर है और लिली को थोड़ा मेक अप करना है मिरर इसके लिए अच्छी चीज है और सेकेंड फ्लोर पर काम पूरे जोरो शोरो से चल रहा है यहाँ पर जेन अपना काम कर रही है वो ट्यूल बोस बनाने में मास्टर है चलो कलोफुल पॉम पॉम्स लगाते है ये बहुत क्यूट लग रहा है ट्यूल को ड्रॉइंग पिन्स के साथ जोड़े चाहिए इसे लेयर में फोल्ड करें और फिर इसे बीच में से बान दें एक्स्ट्रा वाला काट दें और उपर फॉयल लगा दें टैसल्स को स्ट्रिंग में टांगो और डार्नेट तयार है फर्स्ट फ्लोर पर स्नाग ब्रेक है लिली ट्रीट खाने का सूचती है रुको, क्या होगा अगर बुडी स्टोरी हो गई तो हमें अभी एक सेफ की जुरुत है चलो बास्केट बॉल से बनाते है बॉल में कट लगाए बॉक्स कटर इस्तेमाल करे वॉला अब आप सेफ में जरीरी चीज़े डाल सकते है तुम्हारी स्वीट्स ओ, ये बड़िया है ये यहाँ पर सेफ रहेंगे ये बहुत अच्छा बन गया हे जेन वाँ, ये जगा बहुत बड़िया लग रही है अब मेरे साथ हाओ कुछ दिखाती हूँ सोचो गुडिस कहा है तुमने सारी गुडिस खा ली ये सही नहीं है परिशान मत हो, मैंने नहीं खाया और वो सेफ है तुमने कहां चिपाया है बताओ मुझे इसमें क्या है रहत और नहीं कैंडिस बॉल में है बड़ी आइडिया है लिली ये लोग खा लो जेन मेरे बिस फ्रेंट के लिए कुछ भी स्वादिश्ट कूलेस्ट आइडियास कही से भी आ जाते है जेन, चलो बास्केटबॉल हूप बनाते है पॉप ट्यूब से असान है बस दो ट्यूब से रिंग बना दे ये बड़ीया और गोल है चलो खेले सीड़ा हिट लेकिन ऐसे ये ठीक नहीं लग रहा हूप को दिवार पर लगाना चाहिए यहाँ यहाँ ये बड़ीया है अभी हमें आउट्पिट्स नहीं चाहिए लेकिन हैंगर्स को मत रखना चलो इस से हूप्स बनाते है ये बहुत आसान है चलो हूप टांग देते है और डिजाइन को सीलिंग से जोड़ दे अब चैंपियनशिप का समय है पहले तुम्हारी बारी जेर इंडोर बास्केट बॉल बहुत मज़ेदार है लेली, क्यों भी ट्राइ करो सीधा निशाने पर उन्हें आज रात मीं नहीं आएगी वोहो, क्या अर्थ क्वेक आ रहा है ओ नहीं, बस दोस्त मिलने आए है हे लेली, नीच याओ और हमें जोड़ करो बहुत खुशी से लेली को पाटी बहुत पसंद है क्या हम थोड़े मज़े करें और पॉपकॉन के बिना पाटी अर्धूरी है ये तुम्हारे लिए ये स्वादिष्ट है मैरी के पास भी कुछ स्वादिष्ट है पीजा किसे चाहाए तुम पहुत शानदार हो आती जाती रहा करो ये सीक्रेट कमरा दोस्तों के लिए ही है ये कमरा सब के लिए काफी है हमने कर दिखाया लिली लेकिन कुछ को मत बताना